दोस्तों, अगर आप अपने घर में सीढ़ियां बनवाने जा रहे हैं और आपको यह नहीं पता कि handrail, step, newel post, soffit, tread, riser और लैंडिंग, इन सब का आपको क्या क्या साइज रखना चाहिए या एक staircase में यह सब क्या क्या चीजें होती है, फिर यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आज इस वीडियो में staircase के बारे में ऐसी बातें बताने जा रहा हूं जो शायद ही आपको कोई बताएगा, और साथ ही साथ मैं आपको यह भी बताऊंगा कि कम से कम स्पेस में, मीन्स कम जगह में एक अच्छी तरह से staircase को कैसे बनाएं। तब तक दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, ज्यादा देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आज आपकी staircase को लेकर जितनी भी कंफ्यूजन है हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। तो आज की यह वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रही है। अगर आप अपने घर में सीढ़ियां बनवाने जा रहे हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि पहले यह वीडियो को ध्यान से देखें, उसके बाद ही सीढ़ियों का निर्माण कराए। नंबर एक, Tread. दोस्तों यह Tread होती है जैसा कि आप देख पा रहे हो। Tread कभी भी 10 इंच से कम यानी कि 250 एम एम से कम नहीं होना चाहिए और 12 इंच से ज्यादा यानी कि 300 एम एम से ज्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि यह Tread का स्टैंडर्ड साइज होता है। सेकंड टेक्निकल टर्म है हमारी riser. तो आसान भाषा में आप समझिए कि steps की वह ऊंचाई जिस पर हमारा पैर टक्कर मारता है, मीन्स सीढ़ियों पर जो वर्टिकल पोजीशन में होता है, इसी को riser कहते हैं। दोस्तों आपके riser का स्टैंडर्ड साइज 6 इंच से कम नहीं होना चाहिए, यानी कि 150 एम एम से कम नहीं होना चाहिए और 8 इंच से ज्यादा भी नहीं होना चाहिए, यानी कि 200 एम एम से ज्यादा नहीं हो। आपको riser की हाइट 6 इंच से 8 इंच के बीच ही रखनी है, न कम न ज्यादा। वैसे मेरा पर्सनल सजेशन है आपको कि riser की हाइट 6 इंच ही रखें, इससे आपको सीढ़ियों पर चढ़ने और उतरने में आसानी होगी। अब थर्ड है stairs की चौड़ाई। दोस्तों एक Tread और riser को मिलाकर ही एक स्टेप बनता है, मतलब एक Tread और riser का कॉम्बिनेशन होता है एक स्टेप। देन आपको यह ध्यान रखना है कि एक स्टेयर की विड्थ यानी कि चौड़ाई आपको कम से कम 3 फीट तो रखनी ही रखनी है। और दोस्तों अगर आप कॉमर्शियल पर्पज के लिए बना रहे हैं तो आपको 3 से 6 फीट तक इसकी चौड़ाई रखनी होती है। अब फोर्थ है हैंडरेल। दोस्तों यह हैंडरेल है जिसका काम है सीढ़ियों पर चढ़ते और उतरते समय आपको सपोर्ट देना। मीन्स जब आप सीढ़ियों का यूज करें तो आप डिसबैलेंस नहीं हो। और आपको हैंडरेल की हाइट कम से कम 2.5 फीट रखनी है, जिससे नॉर्मली हर हाइट का व्यक्ति इसे आसानी से यूज कर सके। अब अगला पॉइंट है लैंडिंग। जो दो फ्लाइट के बीच में एक जो प्लेटफॉर्म छोड़ा जाता है उसे ही लैंडिंग कहते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हो यह लैंडिंग है। तो दोस्तों लैंडिंग को क्यों दिया जाता है, इसके भी दो कारण हैं। पहला, इसकी डायरेक्शन को चेंज करने के लिए।
और दूसरा, सीढ़ियों पर चढ़ते उतरते समय यूजर को स्टे पर्पज के लिए ही दिया जाता है, ताकि सीढ़ियों का इस्तेमाल के समय आप थोड़ा रुककर आगे बढ़ सके। अब लैंडिंग विथ की बात करें तो लैंडिंग विथ स्टेयर की विथ से कम नहीं होनी चाहिए। अगर मिनिमम लैंडिंग की बात करें तो कम से कम आपको तीन फीट चौड़ाई की या साढ़े तीन फीट चौड़ाई की लैंडिंग देनी चाहिए। अब सिक्स पॉइंट है आपका नेवल पोस्ट। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हो, यह है नेवल पोस्ट। यह कॉलम जैसा ही है जो हैंडरेल को सपोर्ट करता है और फ्लाइट के टॉप एंड बॉटम में प्रोवाइड किया जाता है। इस नेवल पोस्ट की आपको हाइट रखनी है पिछहत्तर से नब्बे एम एम, वह भी हैंडरेल के ऊपर। अब बात करते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट हेडरूम की। दोस्तों, हेडरूम थ्रेड सेंटर से फ्लोर की सीढ़ी तक के वर्टिकल डिस्टेंस को कहते हैं, या देसी भाषा में लोग इसे ममटी भी बोलते हैं। और दोस्तों, किसी भी सिचुएशन में आपको यह वर्टिकल डिस्टेंस 2.10 मीटर से कम नहीं रखनी चाहिए, ताकि सभी तरह के हाइट का आदमी आसानी से स्टेयर का यूज कर सके। Eighth, concrete mix for staircase. आपका जो staircase में कंक्रीट यूज होगा वह आपको कभी भी एक दो चार के कम रेशो से यूज नहीं करना है। मतलब इसमें आपका एक पार्ट सीमेंट का रहेगा, दो पार्ट सैंड और चार पार्ट एग्रीगेट का रहेगा। देसी भाषा में बात करें, एक पराती सीमेंट, दो पराती बालू और चार पराती गिट्टी का ही इसमें प्रयोग करें। अब अगला है स्टील एनफोर्समेंट। दोस्तों, आपको सीढ़ियां बनाते समय हमेशा ध्यान रखना है कि 12 एम एम डाया का ही सरिया यूज करें। आपने नॉर्मली देखा होगा कि लोग 8 एम एम और 10 एम एम का सरिया यूज करते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। और ऐसे सरिये को यूज करने के बाद आपको बाद में प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, यानी कि आपके stairs में क्रैक आने के चांसेस बने रहते हैं। तो इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है कि आपको अपनी सीढ़ियों में कम से कम 12 एम एम का ही सरिया यूज करना है। अब नेक्स्ट है floor to floor building height. दोस्तों, एक अच्छी staircase बनाने के लिए कम से कम आपको फ्लोर टू फ्लोर बिल्डिंग की हाइट 10 फीट तो रखनी ही रखनी है। आप 10 फीट से कम हाइट न रखें, नहीं तो आपको staircase को बनाने में बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। इसलिए आप फ्लोर टू फ्लोर बिल्डिंग की हाइट 10 या 11 फीट तक रखें। तो दोस्तों, यह तो थी 11 वह बातें जो आपको staircase यानी कि सीढ़ियां बनाते हुए ध्यान रखनी चाहिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों मेरी आज की यह कोशिश आपके जरूर काम आएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और मेरी आने वाली और भी अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक दोस्तों आप सबको मेरा नमस्कार।